तो आज हम अपनी एडवांस एक्सल की दूसरी क्लास पे हैं हमने ब्रिवियस क्लास को छोड़ा था पेस्ट स्पेशल पे हम पेस्ट स्पेशल से आगे बर रहे हैं हम बात करेंगे पेस्ट पिक्चर पिक्चर लुक अपस इनके बारे तो मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन अपने डेटा को बहुत ही छोटा या बहुत ही बडा बनाना होता है जब आप डैस्पोर्ड या फिर कुछ तरह के संवरी वगरा बनाते हैं तो उसमें यह चीज आपको करनी पड़ती है तो अगर पूरा कॉलम को छोटा करते हैं तो उसमें प्रॉब्लम होती है क्या प्रॉब्लम होताते हैं मना के छोटा सब्सक्राइब करते हैं प्रॉब्लम होता है प्रॉब्लम क्या है कि इस टेबल को अगर मुझे एक जगह पर रखना जहां एक छोटे से एरिया में रखना है अगर में पूरा कॉलम अगर चोटा करता हूं तो इसके नीचे भी हो सकते हैं कि बहुत सारे वैलू हो अब वैलू जो होगा हो क्या होगा यह चोटा हो करने का फॉन चाहिए तो आपको जास अंद होगी अब में कर लिया तो इसमें प्रॉब्लम नहीं हो गया अब इसको अपनी हिसाब से हम छोटा कर सकते हैं क्योंकि ए जो हो गया अब हो गया ए पिक्चर हो गया अब इसको अपनी हिसाब से जितना मर्जी उतना हम छोटा कर सकते हैं कहीं भी उठा के रख सकते हैं तो आप कभी-कभी रिपोर्ट या किसे ता का फॉर्मेट बनाते हैं तो वहाँ इसकी जरूरत हो सकती है तो बहुत सार लोग क्या करते हैं वो प्रिंट स्कीन लेते हैं फिर पेंट पे जाके पेस्ट करते हैं वहां से select करें कोट करें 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 लेके आते हैं यहां पर ऐसी प्रॉलम नहीं है आप पेस्ट रजे पिक्चर कर सकते हैं बट वही होगा कि हर दिन आपको करना है तो हर दिन copy paste करना पड़े हैं क्योंकि यह इससे link नहीं है आप चाहते हैं कि इससे link हो तो क्या करेंगे उस case में हम यहां बे पेस्ट रजे पिक्चर लिंक निक कर रहें अब क्या हो गया यह इससे link हो गया अब मैं अपने original data को कुछ भी change करता हूँ कुछ भी change करता हूँ आधिक फॉर्मेंटिंग भी change करता हूँ किस तरह के value change करता हूँ तो यहां आपका update हो जाए क्योंकि यह आपस के link में picture भी है और link भी है यह पिक्चर भी है और link भी यह तो ठोगया options अब बात आती है इसको utilize कहां करते हैं कभी कभी हम लोग क्या करते हैं कि अपना एक table बनाते हैं उस table को हम क्या ले जाते हैं उस table को हम ले जाते हैं अब प्रॉल्म होती है कि excel में हम change करेंगे तो word भी change करना पड़ेगा हम powerpoint भी ले जाते हैं हम अपने इसको excel table को तो हम इसको link कर सकते हैं मैं आपको दोनों में दिखा रहा हूं मैंने word खोला और मैं साथ में powerpoint भी खोल लेता हूं अब मैं excel seat पर आता हूं डेटा को copy करता हूं सुधीर जी में voice clear है न वाइस पर प्रॉलम तो नहीं है तो यहां हम आते हैं पेस्ट स्पेशल में पेस्ट एस लिंक और यहां पर सेलेक्ट करते हैं Microsoft worksheet excel worksheet and ok करते हैं तो यह आपका link हो कि इसको बराश होता कर सकते हैं उसी तरहीं किसे से आप यहां यहां भी कर सकते हैं पावर पाइंट भी कर सकते हैं पेस्ट इस्पेशन पेस्ट एज लिंक यहां पर पर और इसको भी अपने बड़े बड़े साथ पर प्राच उटाइगा सकते हैं अब बात आती है कि अगर मैं अपना एक्सल चेंज करूँ जैसे मैंने यहां पे 71 को 170 कर गया आप देखेंगे वर्ट पे 170 हो गया पावर पाइंट पे 170 हो गया तो इसका यूज करते हैं तो बार बार आपको चेंज करना नहीं हुआ अगर मालेजे कभी अपडेट नहीं हुआ तो इस पी क्या करेंगे मालेजें अपडेट नहीं हुआ तो राइट क्लिक और अपडेट लिंग कभी कभी नहीं होता है है एक यूज तो एक है दूसरा और दूसरा यूज मैं आउफिस में करता था कम्प्री में काम करता था था सेल्स लिपार्टेल तो वहां पर मुझे बजर कि किस पर्शनने कितना से इल किया है हर घंटे हमें भीजना होता था अब प्रावलम होती थी कि हर घंदे हमें मेल को कंपोज करना होता था फिर उसमें हादना Excel सीट से कौपी अब Excel में जो बना होता हूँ तो बाइडेफोल अपने आप फंवुला लगा हुआ थो अपने आप संब्ली त्यार हो जाती थी तो हम लोगों ने इस फीचर्स को पेसे पिक्चर लिंक का यूज किया और एक आटोमेशन त्यार किया मालिक जी के मुझे जो डेटा मिरा है हर गंडेट होता है अप गंडे मुझे को पी इसको कॉप करके कैसेरे करना होता था कि यहां पर new email पर click करना होता था और यहां पर two cc इसे two में मैं डाल देता हूँ two cc में डाल देता हूँ subject और यहां पर हम पेस्ट कर देते हैं तो मैं क्या करता था कि मैं copy paste करता था बट copy करके paste नहीं paste as a value परता था जी हां paste as a paste special में पेस्ट लिंक paste as a paste link पेस्ट लिंक पे क्लिक किया लिंक हो गया रत्वाच बढ़ा करना है बढ़ा कर दीजिए और फिर नीचे हम लोग अब आप यह बात समझ दीजिए आउट रूप में काम हैसा है कि मैंने सेंड कर दिया तो मैं अपना यहां डेटा चेंज होगा थर्ड परसन को वहां भी चेंज होगा है नहीं आपके जो मेल बेज दिया उसमें कोई चेंजिंग नहीं है तो चलेगे यह चलेगे तो चेंज के सोटा फिर फैदा क्या होता था हम लोग इसका टैंप्लेट बना लेते थे हम फाइल में जाते थे सेवेज करते थे सेवेज में हम यहां पर आउटलूप मैसेज कर जगह पर आउटलूप टैंप्लेट और एक लोकीशन पर डाल जेदे थे दैंसे अब मैं सेंट कर दे तो या हटा दू को बात नहीं है अब अगले घंटे क्या होता था कि हमारा रिपोर्ट चेंज होता था माली जी कि मैंने अब मुझे क्या करना है कि जो मेरा यह जो टैंप्लेट बना रखने सेल्स अब्डेट का बस इस पर डबल क्लिक करनी है एक यस और नो का पूछेगा उसी यस करना है यस करते ही मेरा पूरा मेल रेडी है मेरा टू डला हुआ है मेरा सीसी डला हुआ है मेरा डेट डला हुआ है यहार पर पूरा लिखा हुआ है मेरा डेटा भी चेंज हो गया पहले लोग लग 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 अब मुझे यहां पर इसको तो यह अगले गंटे में अपना डेटा चेंज करता हूं , इसमार मैं डेटा चेंज हो इसमार मैं अगले गंटे क्या करना है इस पर डबल क्लिक करनी है यह से नो पर क्लिक करना है अब यहां अब डेट नहीं अब यहां ग्रीन क्लड़ होगे बंडेट अब बस अब बस तो मुझे बार बार मेल क्रीट करना कॉपी पेस्ट करना और लिखने से था बच गया हूँ तो आप लोगों को समझ में आया ने इसको रिपीट करूँ तो यह पिक्चर का यूज था अब देखें सबसे पहले आप अपना एक्सल पर समडी है जिस एरिय को करना है उस एरिय को एक बार फाइनल कर देखें कि ने इसको इस एक मेल वादी पेश करना है एसको कॉपी कीजिए कॉपी करने के बार आप जाएए निव पे निव एमेल पर जैसे आप अपनी email को journey करते यहां एकसर का पार्ट है वो paste करेंगे तो आप paste नहीं करेंगे क्या करेंगे यहाँ नीचे जो paste के नीचे arrow निशान होता है उस पर क्लिक करके paste special और paste special में आप यहाँ पर paste as a link को select करेंगे और उपर select करेंगे Excel Microsoft Code Object then OK जब कब final हो जाएगा ता आपको send नहीं कर दिना आपको इस file को save as करना है इस mail को new mail को और यहाँ outlook message पर आपको select करना है outlook template और यहाँ sales बजो भी लिखना है लिख दीजी अपना heading और save करतें उसके बाद आप send कर सकते हैं उसके बाद जब भी आप आपका उस location में इस तरह का file आ जाएगा आपको open करना है अपने एक्सल को update करना है इसको open करना है और जान रखेगा कि जब आप इसको open करें मैंने mail वर्डी को open करें इसको mail को तो आपका ओ एक्सल फाइल open नहीं बढ़ना फिर आपको update लिंक करना पर जाएगा आप कि नहीं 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 उस पर इस नहीं हो और इंटरने और आपका इंटरनेट बेस्ट प्रेटिंग सिस्टम और इस लिए आप आप याओ और जीमिल को आउटलू में पर आपको इसलिए करते हैं अब मालेजी कि आपका दो गंटे के लिए कोई internet service service बंद हो गया मालेजी या डाउन हो गया निक डाउन हो गया तो उस तक वह लिंक वापस आएगा तो तो आप डूड़ नहीं सकते हैं विए वाट आउटलूक में क्या है कि आपका अगर लिंक फेल है फिर भी आपकी पुराने मेल आप देख सकते हैं क्यों क्योंकि यह आपके स्वेडिया में से इस्टम में से तो एक आपका server पे भी होता है म तो आपको इंटरनेट को वापस स्टार्ट होने का बेटनी करना है आप यहीं पे जो है मेल लगा दीजे चल जाए और इसमें और बहुत सारे अपडेशन कर सकते हैं जैसे कि जैसे कोई मेल आपको भीजेगा तो आपका फुलर अटोमेटिकली अरेंज हो जाए और इसको रिप्लाए, आफ्टो रिप्लाइ चला जाये किसी थर्ड पर्सन को फॉवर्ड हो जाये ऐसी features आप यहां डाल सकते हैं, rules लगा गए जैसे मानले जिए कि आपको इर डेटा आता है और डेटा आपको तीसरे बंदे को फॉवर्वड करना होका तो आपको Gmail में तो forward के लिए लगना परेगा कि आपको manually forward करना परेगा बट यहां पर आप settings कर सकते हैं, change कर सकते हैं कि हाँ जैसे ही इस ID से इस subject line का कोई mail आता है तो third person को automatically forward हो जाए तो इस तरह की rules को set कर सकते हैं और Yahoo Gmail को भी इसमें आसानी से आप एक कर सकते हैं configure कर सकते हैं कि आपकी IT team से बात किजिएगा वो configure करतेगा बड़ ईजी है चलिए आगे बढ़ते हैं कोर्स को आगे बहाते हैं अब हमने आपको last class जो हमारी हुई थी उसमें हमने आपको को एक research दिया था हमने बोला था कि clipboard का जो यह option है इसका क्या यूज है किसी research किया बताएगे क्या यूज है मुझे एपर लास होता है इसको आपने बता जिए इसके use बट आप अपने ऑफिस में करेंगे इसको इसको है यह बैनी फिटोगर है तो यह क्या करेंगे इसको हुद है हुद है हुद है यह भी तरीका है लेकिन इसका यूज कम है बहुत कम है चलिए हम आपको एक यूज और बताते हैं आपको डेटा कंपाइल तो करते होंगे न मालेज़े कि आपको दस फाइलों का डेटा आ गया या दस सीट पर डेटा उसको एक सीट पर कॉपी पिल्स करना है इसमें इसका बहुत अच्छा रोल है बहुत अच्छा रोल है जैसा आपकर सामने मैंने एक डेटा ना इक डेटा करते हो वह्ता है है तो पर पर जाती हो पर सीट माता है और वाप़ डूसरी शीट पर आते हो इसको तो कॉपी करते हो फिर डेटा सीट पे जाते हो सबसे लास्ट में आते हो दैंक टेश करते हो इस प्रोसीजर को मैं 50% रिड्यूज कर सकता हूं इस क्लिप बोर्ट की माद्यान से 50% आगे जब आगे वीवी अगर यूज करेंगे तो हम 100% भी रिड्यूज कर दूंगा लेकिन फिरहाल 50% से काम चाहिए करना कॉपी करने से पहले कलिप बोर्ट को रॉप करना है और चेकट कर लेना है कि पहले से कॉपीड तो नहीं है कॉपीड ़ॅथ सबड़ायक करना है अज है अब मैंने पुड़ा हो चुकाया कॉपी मैंने आप एक बार चेक भी कर लिया और रिमूव बगरा करना है रिमूव कर दीजिए फिर आएए डेटा पर और यहां किजिए पेस्ट एक की निचे एक की निचे पेस्ट होगी है न तो पहली होगी दूसरा जैसे की PDF से या different different sites से आप डेटा को ले के आते हैं तो बार बार जाते हैं copy करते पेस करते हैं तो उसका benefit इफी ले सकते हैं जैसे की जिर्ख Excel पर बर्ग नहीं करता है यह पूरी की पूरी आपकी system पर बर्ग करता है परी clipboard पर बर्ग करता है जैसे कि मैंने search कर दिया मैं सुधीर जी का यह नाम साच करता हूँ मुझे जो नाम आया है इसके link को copy करना है तो मैं एक-एक को copy करूँगा इसको पहले select करूँ पर copy करूँ पर paste करूँ select करूँ copy करूँ paste करूँ तो क्या करेंगे कि हम अपना clipboard यहां on करें और उसके बाल हम just copy करते चले जाएं इसको select किया बस एक डिक्कत यही है कि इसमें 24 ही copy कर सकते है ज़र फिर खाली करना पड़ेगा आपको कि इससे copy कर लिया और फिर वापस आएंगे जहां पर बस आपको यहां पर पेस्ट आउल करना है कि हो गया है तो जड़ाता पीडिया वग्रापी काम आता है हम अपना clipboard वाला topic को यहां पर खतम करते हैं अब अगले topic की तरफ बढ़ते हैं जो की है formatting method formatting method जिसे आप लोग जो है format तो करते हैं कोई भी format लिया आप बाकी जो है color color करना सब चीज कर लेते हैं कोई बड़ी बात नहीं है आप कर लेते हैं यह मैं जालता हूँ लेकि कुछ ऐसे formatting tricks है जो आप नहीं कर बाते हैं तो रिपोर्ट जो हम बनाते हैं उसमें formatting important होता है क्योंकि हम दुकान में जब cake खरिदने जाते हैं तो cake को test नहीं करते हैं पहले उसका look देखते हैं उसी तरह से आप अगर किसी का report देशते हो अगर आपका look report का look अच्छा है तो report हर कोई देख लेगा कितना भी data बेकार के उन्हाँ एक बार file को देखेगा जरूर लेकिन अगर माल लीजिए आपका information बहुत अच्छी है बड़ उतना देखने में attractive नहीं है तो जो जरूरत होगा वह ही देखेगा unnecessary कोई नहीं देखेगा so report from formatting manner करते हैं दूसरी formatting हमें easy to understand करती है ऐसा नहीं है कि formatting जब हम दिखावे के लिए करते हैं make up type ऐसा नहीं है हमें compare करने में बहुत फैदा है किस तरह करता है उसे 25 और 60 है अब मुझे इसमें देखना है कि बड़ा कौन है तो इसके लिए यहां पर comparing लगाएंगों इससे अच्छा है कि हम आपनी formatting में icon sit लगाते है अब लेकर से तो ऐसी भी देखा जा सकता है यह 25 है तो नहीं बाट 25 सौ करोड की बीच में बड़े बरे जी amount होते हैं उस तरह के बड़े amount अगर हुए है तो फिर दिक्कत हो जाएगी लेकिन formatting यहां easy to understand करती है तो चलिए formatting tricks को आज भी करते हैं तो सबसे पहला formatting में बात करते हैं जिसे आप word पे लिखते है 10th ती एच करते हैं तो space मारते ती एच ऊपर के तरह चला जाता है बट excel में नहीं जाता है तो excel में क्या करना होगा कि double click करके इसको select करना होगा format cell पे जाना होगा और यहां super skip पे click किए ऐसे आपको 10 degree लिखना है तो small o अब इसे small o को select किया format cell पे गया और यहां पे super skip इस तरह कर सकते हैं लेकिन प्रॉल्म में होती है कि जब हमारे पास बहुत बढ़ा डेटा है मैं 10 degree को यह लेते हैं हमारे पास काफी जदा डेटा है इस तरह से अब मुझे इसको इसके ऊपर degree लगाना है अब इसमें क्या है कि मुझे एक एक क्लिक करके जाना होगा small o को लिखना होगा फिर small o को select करके format cell में dance super skip करना होगा इस थोड़ा सा typical job है तो हमने क्या किया इसके बगल में small o को रखा नीचे के तरफ हमने इसको drag किया फिर हम इसको यहां पे लेकर आते हैं चोटा कर देता हूं सेलेक्ट करता हूं वाप्वासम फिर राइट क्लिक format cell एंड शूपर स्क्राइट और बेटर दिखाने के लिए इस उप्रवाले लाइन को और चोटा कर दीजिए पूरे एरिया को सेलेक्ट कीजिए राइट क्लिक format cell यहां पे हम करते हैं border ऊपर वाले को सेलेक्ट किया इसको सेलेक्ट किया इसको select किया, इसको select किया, इसको, sorry, इस वले line को select मत किजिए गा, और फिर इसकी background color को white कर देगा, या फिर gear line हटा देगा, तो अब बाहर से देखने में पता ही नहीं चलेगा, कि यह अलग-अलग sales पि दिया गा, just like A है, उसी तरह भी दिखेगा, तो formatting का मतलब यही होता है, कि visibility को अपने according set करें, इसके example एक और देता हूँ, मुझे इसके लिए एक sentence चाहिए होगा, तो मैं यहीं से कहीं सुठा लाता हूँ, इसको copy किया, और हमने एक पूरे area को merge किया, और merge में यार रखेगा, कभी merge में direct paste करेंगा, आपका text paste नहीं होगा, आपको double click करके then text को paste करना होगा, उसके बाद हम यहां पर आते हैं, इसको यहां से wrap करते हैं, इसमें जो आईटी पटना लिखा हुआ है, गलत है, अब जिसने आपको बेजा है, उसको बताना है कि तुमने यहां पर आईटी पटना गलत लिखा है, अब उसको phone करके समझाओगे, तो उसको थोड़ी सी दिक्कत होगी, तो क्या करेंगे, तो यहां पर हम डबल क्लिक करते हैं, और इसको सेलेक करते हैं, राइट क्लिक, फॉर्मेट सेल, और इसको सूपर स्किप्ट कर देते हैं, नहीं मापी स्किज नहीं, स्ट्राइक थूर, और इसकी कलर भी रेट कर दीजिए, ताकि इसली दीख जाए, ओके कीजिए, अब बेटर है, उसको समझाने में, उस समझ जाए, आपको बिना बताया समझ जाए, कि हाँ, यहाँ पर गलत है, तो फॉर्मेटिंग इसली में बताया आपको कि फॉर्मेटिंग इजी टो एंडेस्टेंड करती है, अब इससे एक एगजामपल और भी है, कि अभी जो मैंने आपको बताया कि गलत है, तो ऐसे आपके पास अगर डेटा सेल हो, तब करने के लिए, आप बोर्डर यूज कर जाकते है, प्रमेट सेल, बॉर्डर, खरेंट बडर का कलर रेट कर लीजिए, ताकि रेट दीखे, बॉर्डर का विर्च सेलेक कर लीजिए, इसको दीजिए और यहाँ पर इसको लीजिए, अब फॉर्पर परेस्ट करेंगे, तो तब क्या करेंगे तब मैं यहां जाता हूं फॉर्मेट से वापस बॉर्डर इस पर कलर ग्रीन लेता हूं और फिर यहां पर हमने इसको लिया और इस तरह से इसको आप कर लेगे आपने यहां लगाया इस फॉर्मेटिंग अब इसके बिहाब फिल्टर नहीं लगा सकते हैं क्योंकि आपका कोई भी फॉर्मेटिंग फॉर्मुला और फिल्टर उसको सेप्ट नहीं करता है मुझे कुछ ऐसा चाहिए इसके फिल्टर लगा सको कंडिशन लगा सको फॉर्मुला लगा सकते हैं तो इसके आगे आप क्या करें कैफ्स में पी लिए और इस पी पे आप यहां पर होता है वाइंडिंग टू नाम का या बेडिंग टू नाम का फॉन्ट होता है इसको सेलेक करें फिर यहां पर क्रॉस में क्रॉस के लिए ओधरीजें कैफ्स में कैफ्स में ओधेंगे तो क्रॉस हो जाएंगे एक्षुल में आपका पी है अगा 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 फिल्टर लगाना हुआ तो जलनी आप बस यहां पर फिल्टर लगा लें में obstru Hola बद त्सक्रा की कर सकते हैं अभी बात आती है कि अब ईसी डानफल को हम लें यह तो पी जो ने दिया यह जो बेनिंगटू का फॉन्ड दिया यह तो पार्टोफ विंडो है, ऐसा हो सकता है कि आपके सिस्टम में इस नाम का फॉन्ट ondan हो क्योंकि हो सकता ह्पिंडो में नहों कोयी और चरु पर बर्जो जो यह तो इस अंशेती है तब क्या हो मैं हम इसको रोटेट कर लें इसकी फॉन्ट अगर कलिवरी होगी और जैसा और बेटर होगा और क्लॉस के लिए है इस तरह की जो अलाइमेंट हमने चेंज किया क्या इसका यूज इसका एक और यूज भी है आपको मैं दिखाता हूँ इसके लिए मुझे छोटा सा डेटा बनाता हूँ इसका एक महीने का और इसका अटेंडिन सीट मुत्यार कर रहा हूँ पूरे सीट को सेलेक्ट किया डबल क्लिक किया हमें यहां पर हट गया अब प्रॉलम है कि मुझे इसको प्रिंट करना है तो एक पेज पेर प्रिंट होगा नहीं मैं यहां से मार्जिंग को नॉर्मल कर देता हूँ फिर भी आप देखिए तेरन तक ही आपका है आप देख रहे हैं कि इसमें सिर्फ हेडिंग बढ़ा है डेटा तो छोटा ही है तो क्यों ना हम हेडिंग को सेलेक्ट करें और यहां पर इसको हम रैप कर दें रोटीट कर द हो जाएगा अब इसको देखिए एक पेज में आगे तो फॉर्मेटिंग का मतलब यही है कि आप अपने फॉर्मेटिंग को ट्रिक्स की हिसाब से इस्तमाल करें और अपने काम को असान करें ऐसे बहुत सारे फॉर्मेटिंग हो सकती है वह इस पे आप ध्यान दिजिएगा प्रॉलम होगी तो मुझे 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 पूछे का मैं आपको सप्रूर्ट करूंगा अब आपना जो आता है वह आता है हमारा नंबर फॉर्मेटिंग के बारे में हम बात करेंगे तो कि यह काफी इंपोर्टिंट है लेकिन पांच मिट का ब्रेक रखते हैं आप्टर